नमस्कार, सामान्य विज्ञान की प्रश्न श्रृंखला में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आइए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, माइका है। तो माइका के बारे में बता दूँ आपको, माइका को हम अभ्रक भी बोलते हैं हिंदी में। सबके घरों में वायर तार यूज किए जाते हैं इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने के लिए। तो तार के ऊपर की जो खोल होती है वो माइका या अभ्रक होता है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए। दूसरी चीज़ ये गैर धातु होती है या फिर अधातु होती है, ठीक है। सेकंड चीज़ इसके बारे में ये हो गया। तीसरी जो मैं महत्वपूर्ण फैक्ट इसका, जिसकी वजह से इसको हम यूज करते हैं तार के ऊपर खोल चढ़ाने के लिए, और यहाँ पर आपका राइट आंसर भी ये है कि ये उष्मा का चालक होता है और साथ ही साथ विद्युत का भी, सॉरी उष्मा का चालक होता है और विद्युत का कुचालक होता है। इससे क्या होता है, अगर ये गर्म भी होता है तो गर्म होने से उष्मा जो है इसके चालन माध्यम से, चालन प्रॉपर्टी की वजह से ये गर्म नहीं होता है, उष्मा निकलती रहती है। और साथ ही साथ विद्युत कुचालक होने की वजह से हमें करंट या हमें विद्युत की झटके नहीं लगते हैं। तो बिल्कुल ये विद्युत रोधन क्षमता इसमें अधिक होती है। विद्युत उद्योगों में ये सर्वाधिक उपयोग किया जाता है। इसके बारे में जान लीजिए आप कि ये उच्च वोल्टेज को सह सकता है, ऊर्जा क्षय इसमें कम बहुत कम होता है। तो बिल्कुल आपका यहाँ पे ए हो जाएगा राइट आंसर। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, निम्न में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? तो विद्युत उद्योग में। निम्नलिखित द्रवों में से कौन सा उष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो पारा प्रकृति में पाया जाने वाला एकमात्र ऐसा धातु है जो कि द्रव अवस्था में पाया जाता है। धातुएं सामान्यतः उष्मा की चालक होती हैं और कुछ धातुएँ उष्मा की बहुत अच्छी चालक हैं, जैसे चांदी हो गया आपका, कॉपर हो गया आपका। चांदी प्रकृति में कह सकते हैं आपकी इसकी विद्युत के प्रति चालकता सर्वाधिक होती है। उसके पश्चात आपका कॉपर होता है, फिर आपका एल्युमिनियम होता है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा राइट आंसर है। अगला देख लीजिए, निम्न में से कौन उष्मा का सर्वाधिक उत्तम चालक है? अगर उष्मा की बात की जाए तो इन चारों ऑप्शन में से पारा आपका होगा राइट आंसर कि पारा धातुएँ सामान्यतः उष्मा की भी अच्छी चालक होती हैं। अगला है आपका, निम्न धातुओं में से कौन सामान्य ताप पर द्रव होता है? तो ये होता है पारा। तो ये सारे के सारे प्रश्न आपके किसी न किसी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और बिल्कुल इनके आगे आने वाले परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है। तो बिल्कुल मित्रों, चैनल में जो भी पहली बार आए हो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करते चलिएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सी धातु सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में होती है? तो पारा है। यहाँ पर देख लीजिए ये चारों धातु हैं, लेकिन पारा ही एकमात्र ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। अगला है, पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है कि, उच्च संचालन शक्ति, यहाँ पर सी होगा राइट आंसर। थोड़ा सा आप देख लीजिए इसके बारे में कि इसके जो उष्मीय प्रसार की दर उच्च होती है, उच्च उष्मा उच्च संचालन शक्ति होती है उष्मा के प्रति, इसी वजह से इसको तापमापी यंत्रों में प्रयोग किया जाता है। तापमान में होने वाले थोड़े से परिवर्तन को भी ये दर्ज कर लेता है, यानी उसका इफेक्ट ये दर्ज करता है, दिखाता है। और इसका क्वथनांक जो है लगभग होता है तीन सौ छप्पन पॉइंट सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड, यानी लगभग तो लगभग ये 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान माप सकता है, यानी तीन सौ छप्पन डिग्री जब सेंटीग्रेड तापमान होगा तब जा कर के ये वाष्प बनकर उड़ना शुरू होगा। तो यानी इससे काफ़ी उच्च तापमान को मापा जा सकता है, ठीक है। और आपको बता दूं मैं कि ये अपारदर्शी होता है, एक धातु है, प्रकृति में पाया जाने वाला एकमात्र ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, चमकदार हो, होता है देखने में। इसी वजह से हम जो ताप का पाठन होता है इसको बिल्कुल पढ़ सकते हैं। तो I hope आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। आप सभी भी आंसर करते चलेंगे तेज़ी से। अगला है, निम्न में से कौन जल के साथ बिल्कुल अभिक्रिया नहीं करता है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा लेड। शेष आपके जो तीनों हैं आयरन, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, ये तीनों क्रिया करते हैं। अगला है आपका, तब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती जब भाप गुजरती है ऊपर से। इनमें से कौन भाप से क्रिया नहीं करता है, आपको ये बताना है। तो एल्युमिनियम, कार्बन और लोहा ये सभी क्रिया करते हैं। तांबा जो है, अगर तांबे के ऊपर से या तांबे को भाप में से अगर गुजारा जाए तो तांबा क्रिया नहीं करता है। बी आपका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है थर्टी सेवन, लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह है। तो हेमाटाइट जो है लोहे का अयस्क होता है। आपको मैंने बताया था पिछले प्रश्न में कि पिछले वीडियो में कि मोनाजाइट रेत, इससे थोरियम प्राप्त किया जाता है। भविष्य में ईंधन, नाभिकीय ईंधन के रूप में इसका प्रयोग हो सकता है। ऊर्जा की आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए इसका प्रयोग हो सकता है। और इसका सर्वाधिक विस्तार जो थोरियम है आपका टी एच, भारत में ये लगभग सत्तर प्रतिशत पूरी दुनिया का थोरियम भारत में पाया जाता है। तो ये भी आप जानते रहिए। पिच ब्लेंडर एक बहुत ही महत्वपूर्ण अयस्क होता है यूरेनियम का, जिस यूरेनियम को हम नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय ईंधन के रूप में प्रयोग करते हैं बिजली उत्पादन में। तो ये सारे फैक्ट आप जानते रहिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न लौह अयस्कों में से बैलाडीला में किसका खनन होता है? तो हेमाटाइट का खनन होता है, जो कि लोहे का अयस्क है। यहाँ पर आपको सुमेलित करना है और आपको उचित विकल्प का चयन करना है। देख लीजिए, आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, ये प्रश्न श्रृंखला आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। यहाँ पर देख लीजिए, उष्मा तथा विद्युत का सर्वोत्तम संचालक तो चांदी होता है, बिल्कुल। सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले धातु जो है प्रकृति में एल्युमिनियम है। वैसे तो सबसे अधिक मात्रा में आज लोहा पाया जाता है, लेकिन यहाँ पर लोहा ऑप्शन में नहीं है, तो उसके पश्चात एल्युमिनियम होता है, तो आप यहाँ पर एल्युमिनियम करेंगे। फिर आपका सी, सबसे अधिक लचीली तथा पीट कर बढ़ाए जाने योग्य धातु कौन सी है? तो आप सभी जानते हैं सोना। सर्वाधिक तन्यता आघातवर्धनीयता इसकी होती है। फिर नेक्स्ट डी है आपका कि उष्मा का न्यूनतम संचालक अगर देखा जाए तो सीसा हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आपका सॉरी ए का फोर, डी बी का थ्री, सी का वन और डी का टू, डी आपका हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, निम्न में से किस पदार्थ की विद्युत चालकता सर्वाधिक है? मित्रों थोड़ा थोड़ा सा वीडियो फास्ट रख रहा हूँ जिससे कि आपका समय बचे और ये प्रश्न श्रृंखला भी छोटी छोटी है, तो जिससे कि आपका जल्दी से ये पूरा सामान्य विज्ञान का प्रश्न श्रृंखला अभ्यास प्रश्न समय समाप्त हो जाए। उसके पश्चात फिर आपका अगला टॉपिक देखेंगे। तो इस तरह से आप बिल्कुल चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के भी वीडियो देख सकते हैं, जो भी वीडियो पड़ी होंगी पहले की, या फिर जो नए मित्र जुड़ रहे हैं बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब करते चलिएगा। अगला है, निम्न में से किस पदार्थ की विद्युत चालकता सर्वाधिक है? तो मैंने बताया था आपको चांदी की विद्युत चालकता सर्वाधिक होती है। अगला है आपका एल्युमिनियम बनाने के लिए निम्न में से कौन मुख्य खनिज का प्रयोग होता है? तो बॉक्साइट एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क है, तो बिल्कुल इसको आप जानते रहिए। अगला देख लीजिए, निम्न में से किस धातु को प्राप्त करने हेतु बॉक्साइट अयस्क है? तो एल्युमिनियम को जो है बॉक्साइट से प्राप्त किया जाता है। मित्रों आपकी श्रृंखला यहीं पर समाप्त होती है, अगली श्रृंखला में फिर से मिलेंगे आपसे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगता होगा, तो बिल्कुल आप लाइक और शेयर करते चलिएगा।